उनकी एक मजबूरी है वो आने के लिए और प्रयास बहुत किया गया। आ, मैं धन्यवाद देता हूँ कि जेडीयू के बहुत ऐसे नेता जो हमारे नज़दीकी हैं वो लोग नहीं आए। मुख्यमंत्री जी को लास्ट आवर में अंतिम दिन में प्रेशर दिए तो उसके कारण वो आए। तो उनकी एक मजबूरी है कि एनडीए में है तो वोट मांगने के लिए आए हैं, लेकिन उनके बड़े समर्थक है या बड़े लोग हैं वीआईपी पार्टी के लिए आ, काम कर रहे हैं।
हमारे साथ वीआईपी पार्टी के मुखिया Mukesh Sahni हैं और बोचहां में कल चुनाव होना है। मुकेश जी, क्या स्थिति है? आपने काफ़ी कैंपेनिंग किया है देर रात तक।
नहीं, मेहनत तो हमने किया है और हमारे साथ पार्टी में जितने भी कार्यकर्ता है वो सबके साथ हम लोगों ने आ, काम किया है और मजबूती से जनता के बीच में गए हैं। जनता के बीच में हाथ जोड़ के हमने उनसे एक ही प्रार्थना किया, जो हमारे साथ अन्याय हुआ उसके साथ आप न्याय कीजिए। और जितने भी अति पिछड़ा समाज के हमारे पार्टी में नेता हैं और हर जाति धर्म से हमारे पार्टी में नेता, सब, सब मुस्लिम बिरादरी से हमारे पास पार्टी में पदाधिकारी है, हमारे ब्राह्मण समाज से है, भूमिहार समाज से है, कायस्थ से है, हर जाति धर्म से हमारे पास पार्टी में लोग हैं। वो लोग मजबूती से पार्टी के पक्ष में काम किया और मुझे पूरा उम्मीद है कि जनता मुझे बचा के मालिक है, वो हमारे प्रत्याशी के पक्ष में वोट करेंगे।
अच्छा, एनडीए से अलग होने के बाद भी मुख्यमंत्री Nitish Kumar को लेकर आपका सॉफ्ट कॉर्नर था, लेकिन प्रचार प्रसार के आखिरी दिन चुनावी सभा में कर दिए और उसने खुलेआम संबोधन किया कि एनडीए प्रत्याशी, बीजेपी प्रत्याशी बेबी को वोट करें, तो क्या कहेंगे मुख्यमंत्री Nitish Kumar को?
नहीं देखिए, वो अभी एनडीए की सरकार में है और बीजेपी के सहयोग से सरकार है, तो उनकी एक मजबूरी है वो आने के लिए और प्रयास बहुत किया गया। आ, मैं धन्यवाद देता हूँ कि जेडीयू के बहुत ऐसे नेता जो हमारे नज़दीकी हैं वो लोग नहीं आए। मुख्यमंत्री जी को लास्ट आवर में अंतिम दिन में प्रेशर दिए तो उसके कारण वो आए। लेकिन आपने देखा कि एक बड़ा मैसेज माननीय मुख्यमंत्री जी ने दिया कि पहले बाबा केवल महाराज जी के इधर गए समस्तीपुर में, जिस जो हमारे कुल देवता हैं वहाँ गए, वहाँ सर झुकाएँ और पूजा अर्चना करके फिर यहाँ पे आए हैं। तो उनकी एक मजबूरी है कि एनडीए में है तो वोट मांगने के लिए आए हैं, लेकिन उनके बड़े समर्थक है या बड़े लोग हैं वीआईपी पार्टी के लिए आ, काम कर रहे हैं और कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री जी Nitish Kumar जी के दिल में एक सॉफ्ट कॉर्नर हमेशा रहता है अति पिछड़ा के प्रति, और वो इतना लेट करके आए तो वही हमारे लिए एक है कि आए हैं, लेकिन फ़िलहाल उनका मतलब हमारे प्रति हमेशा सॉफ्ट रहता है और कह सकते हैं कि Mukesh Sahni उनके दिल में रहते हैं। हमने भी कई बार काम किया, जैसे अभी पूरे बिहार में एमएलसी सीट पे चुनाव हमने बीजेपी के सामने अपनी प्रत्याशी उतारा, लेकिन जेडीयू के प्रति हमने एक भी सीट नहीं उतारा। हमने उत्तर प्रदेश तक भी बीजेपी जेडीयू के प्रत्याशी के लिए धनंजय सिंह के लिए हमने प्रचार किया। तो आप देखिएगा तो हमारा उनका एक हमेशा अच्छा संबंध रहा है और आगे भी रहेगा।
अच्छा, एक चीज़ और अंतिम सवाल, बीजेपी के 35 विधायक, कई एक मंत्री और उप मुख्यमंत्री और अंत में मुख्यमंत्री, राजद के भी तेजस्वी समेत तमाम राजद के बड़े नेता, स्टार प्रचारक, उनकी काफ़ी बड़ा लिस्ट था दोनों ओर, तो Mukesh Sahni अकेला सिंगल कितना?
तो वही अभी सोलह तारीख को रिजल्ट आएगा। देखिए दोनों तरफ से हजारों सैकड़ों बड़े बड़े नेता, स्टार प्रचारक, चालीस चालीस स्टार प्रचारक और दर्जनों मंत्री विधायक दोनों तरफ से रहा और मजबूती से उन लोगों ने लड़ा और उनके अपने गठबंधन है, चार चार पार्टी का दोनों तरफ गठबंधन है। एक तरफ मुकेश सहनी अकेला है और मैदान में डट के रहा और हमारे साथ जनता है और अति पिछड़ा समाज के सभी जाति वर्ग के लोग हैं और मजबूती से हमने लड़ाई लड़ा है और इसका रिजल्ट आपको सोलह तारीख को देखा। बीजेपी तो दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा है, ठीक है। हाँ, हमारी लड़ाई वीआईपी वर्सेस आरजेडी है और आरजेडी है तो वो भी अभी हमारे पास जो देखा जा रहा है कि हमारे पास छियासी हज़ार वोट आना है और उसमें अब देखते हैं कि कितना क्या है, लेकिन हम यहाँ पे चुनाव जीत रहे हैं और मजबूती से जीत रहे हैं। आज भूमिहार समाज तो बिल्कुल ही एक भी वोट देने का निर्णय नहीं लिया, उनके सारे नेता को कहीं ना कहीं ये लोग परेशान कर रहे हैं, तो वो उसके कारण सारे भूमिहार समाज के वोट हमारे पक्ष में भी आ रहे हैं और अगर सब आ जाएंगे तो निश्चित तौर पर हमें चुनाव जीत होगा और बहुत ही अच्छा स्थिति है हमारी पार्टी का।
धन्यवाद। तो वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी हमारे साथ थे, जिन्होंने बोचहां चुनाव में अपने प्रत्याशी के जीत का दावा किया है। हालांकि एक बात तो तय है कि मुकेश सहनी के बोचहां एंट्री से त्रिकोणीय मुकाबला के आसार दिख रहे हैं। ऐसे में अब परिणाम आने के बाद ही क्लियर हो पाएगा कि किसके दावे में कितना दम है। मुजफ्फरपुर से मणिभूषण शर्मा, bihar tak.